नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आज हम दो अक्षरों को जोड़कर बिना मात्रा वाले शब्द बनाना सीखेंगे। आप सभी जल्द से जल्द हिन्दी पढ़ना सीखना चाहते हैं ना? तो आज मैं जो आपको सिखाने वाली हूँ उसे ध्यान से सीखिएगा। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं दो अक्षरों वाले शब्द बनाना सीखना। यहाँ आपको कुछ लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पहला अक्षर लिखा हुआ है न, न, और दूसरा है ल, ल। अब इन दोनों अक्षरों को हम साथ में पढ़ते हैं। न ल नल, न ल नल। ये है नल। अब आपको यहाँ जो दिखाई दे रहा है उसमें पहला अक्षर है ब, ब, और दूसरा अक्षर है स, स। अब हम इन दोनों को साथ में पढ़ते हैं। ब स बस, ब स बस। ये है बस। अब हमको जो दिखाई दे रहा है उसमें पहला अक्षर है घ, घ, और दूसरा है र, र। अब इनको हम साथ में पढ़ते हैं। घ र घर, घ र घर। ये है घर। यहाँ जो दिखाई दे रहा है उसमें पहला अक्षर है ट, ट, दूसरा अक्षर है ब, ब। अब हम दोनों को साथ में पढ़ते हैं। ट ब टब, ट ब टब। ये है टब।
अब आपको जो दिखाई दे रहा है उसमें पहला अक्षर है म म और दूसरा है ग ग। अब हम इन दोनों को साथ में पढ़ते हैं। म ग मग, म ग मग। ये है मग। यहाँ लिखा पहला अक्षर है फ फ और दूसरा अक्षर है ल ल। साथ में पढ़ते हैं तो हो जाएगा फ ल फल, फ ल फल। ये है फल। यहाँ लिखा पहला अक्षर है ह ह और दूसरा अक्षर है ल ल। अब साथ में पढ़ते हैं ह ल हल, ह ल हल। ये है हल। अब यहाँ जो लिखा है उसमें पहला अक्षर है क क और दूसरा अक्षर है प प। साथ में पढ़ेंगे तो हो जाएगा क प कप, क प कप। ये है कप। यहाँ दिखाई दे रहा पहला अक्षर है द द और दूसरा अक्षर है स स। साथ पढ़ने पर हो जाएगा द स दस, द स दस। ये है दस। यहाँ लिखा पहला अक्षर है र र और दूसरा अक्षर है थ थ। साथ पढ़ने पर हो जाएगा र थ रथ, र थ रथ। ये है रथ। बच्चों, आपको इसे सीखने में मज़ा आया ना? अब आप इसका अच्छे से अभ्यास कीजिए और हम मिलेंगे अगले वीडियो में इसके आगे के एक्सरसाइज के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।